हैदराबाद के खिलाफ राजस्थान की सांदार जीत के बाद बदल गया आईपिल 2023 का पूरा पॉइंट स्टेबल जीत के बाद राजस्थान टीम को हुआ पॉइंट स्टेबल में सबसे बड़ा फायदा दरसल दोस्तो आईपिल 2023 के चोथे मुकाबले में आज राजस्थान और हैदराबाद की टीम आमने सामने थी हैदराबाद ने टोस जीत कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया राजस्थान रोयल्स ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 203 रनो का विशाल स्कोर बोर्ड पर लगाया इसके जवाब में हैदराबाद की टीम 137 रन ही बना पाई और बैतर रनो की विशाल अंतर से मैच आर गई राजस्थान रोयल्स ने जीत के साथ आईपिल 2023 का आगाज किया राजस्थान की ओर से जोस बटलर, ये सस्वी, जायसवाल और कप्तान संजू सेंचन ने अर्ज तक लगाए हैदराबाद की ओर से अबदुल समद ने सबसे ज़्यादा नाबाद 32 रन बनाए राजस्थान की ओर से चैल ने चार विकेट और बॉल्ट ने दो विकेट चटकाए वहीं अब आईपिल 2023 की पॉइंट स्टेबल की बात करे तो उसमें टोप चैयर में सबसे उपर नमबर एक पर राजस्थान की टीम है नमबर दो पर लखनव सुपरजोइंट की टीम है नमबर तीन पर गुजरात की टीम है तो नमबर चार पर पंजाब किंग्स की टीम है ये चारो टीम पॉइंट स्टेबल में अभी टोप पर बनी हुई है इस वीडियो में इतना ही थेंक्यू